Students, next postural deformities है scoliosis. इस पोस्चर डिफॉर्मिटीज़ में क्या होता है, स्पाइन जो है एक साइड में लेफ्ट या राइट साइड में चली जाती है, कर्व हो जाता है, साइडवर्ड कर्व हो जाता है, लेटरल कर्व हो जाता है। तो postural adaptation of the spine in lateral direction is called scoliosis. मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ, मैं यहाँ पे दो नाम मैंने लिए हैं, हर वर्टेब्रल कॉलम का मैं नाम ले रहा हूँ बार बार पोस्चरल डिफॉर्मिटीज़ में, और मैं स्पाइन का नाम ले रहा हूँ। ये दोनों अलग नहीं हैं। देखिए ये है, मैं फिगर थोड़ा बड़ा करके दिखाता हूँ। ये क्या है, ये है आपकी स्पाइन, मतलब ये वर्टेब्रल कॉलम है। जो हमारी बैकबोन है ना, वो केवल एक हड्डी नहीं है, छब्बीस अलग अलग हड्डियों से बना है। उन हड्डियों के बीच में जगह होती है जिसके अंदर स्पाइन रहती है। स्पाइन का कनेक्शन सीधे माइंड से होता है। हम कुछ भी चीज़ टच करते हैं तो हमें जो फील पहुंचाती है, जो सेंसरी नर्व्स जो हैं, जो हमें फील कराती हैं, वो स्पाइन के थ्रू ही फील कराती हैं कि हाँ भाई हम, हमें किसी ने टच किया है, हमने किसी गर्म चीज़ को टच कर लिया, या वट एवर जो भी सेंस है वो हमारा कौन फील कराता है, स्पाइन का बहुत बड़ा रोल होता है उसमें। तो वर्टेब्रल कॉलम के अंदर रहती है, इसके वजह से स्पाइन की प्रोटेक्शन भी है। अगर सोचो खुले में होती, कोई मुक्का मार देता स्पाइन टूट जाती, तो इसलिए ये है। तो अब मैं स्पाइन का नाम ले रहा हूँ, यानी वर्टेब्रल कॉलम टेढ़ा हुआ तो स्पाइन भी टेढ़ी हुई है। तो ये चीज़ जो बच्चे बायोलॉजी के हैं शायद उनको पता होगा, जो आर्ट्स स्टूडेंट हैं उनके लिए मैं ये क्लियर कर देना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो जो भी किसी भी चीज़ में आपको डाउट नहीं रखना, अगर कुछ है तो तुरंत पूछ लीजिएगा कमेंट्स में। उसके बाद में अब मैंने ये बताया postural adaptation of the spine in lateral direction is called scoliosis. मतलब लेटरल साइड में, यानी कि साइड में अगर कोई स्पाइन चली जाएगी या वर्टेब्रल कॉलम चल जाएगा तो वो कौन सी बीमारी, मतलब कौन सा डिफॉर्मिटीज होगा, scoliosis, ठीक है। और जो उसका साइडवर्ड कर्व है उसको सोलोटिक कर्व भी बोलते हैं, स्कोलियोटिक कर्व भी बोलते हैं, ठीक है, इसके नाम से भी जानते हैं। इसके बाद में कॉजेज ऑफ scoliosis, कॉजेज क्या क्या हो सकते हैं scoliosis के। देखो इसमें बहुत सारे कॉजेज होते हैं, लेकिन मेन कॉजेज में ये बता रहा है कि अगर किसी को ज्वाइंट की डिसीज है, किसी को ज्वाइंट प्रॉब्लम है, आर्थराइटिस है, ज्वाइंट्स डिसीज है, है ना, तो उसको ये ज, इसका मेन रीजन रहता है scoliosis होने का। उसके बाद में कह रहे हैं कि अंडर डेवलप लेग्स, अगर जो हमारी लेग्स की मसल्स है या बोन्स है वो अंडर डेवलप है तो ये हो जाएगा, ठीक है। इन्फेंटाइल पैरालिसिस, अगर कोई छोटे पे पैरालिसिस वगैरह हुआ है, ठीक है, तो उसमें उसके वजह से होता है। रिक्रेट्स रिक्रेट्स विटामिन डी की कमी से बच्चों में जो बीमारी है वो है, उसके वजह से भी ये अंडर डेवलपमेंट नहीं होता है बॉडी का, उसके वजह से हो जाएगा। Carrying heavy load on one shoulder, अगर आप एक शोल्डर पे ज़्यादा वेट कैरी करते हो तो क्या होगा, तो ये आपको प्रॉब्लम हो सकती है। अनहेल्दी कंडीशन, ठीक है, लाइक अनएडिक्वेट लाइटिंग अरेंजमेंट, अगर जो लाइटिंग अरेंजमेंट है वो ठीक से नहीं हुआ तो उसके वजह से भी हो जाता है। अनकंफर्टेबल डेस्क, अगर आप किसी डेस्क पे आप बैठ रहे हो कंफर्टेबल नहीं है आपके लिए, बार बार आपको टेढ़ा बेड़ा होना पड़ रहा है, उसके वजह से हो सकता है। पार्शियल डीफनेस, अगर कुछ कोई कम सुनाई दे रहा है उसको, उसके वजह से भी हो सकता है। देखो कम, कम सुनाई देता है, हमारे कान का कांटेक्ट हमारी पूरी बॉडी से होता है। कैसे, अगर अगर कान में एक फ्लूइड बहता है, उसको ऑडिटरी फ्लूइड बोलते हैं। अगर वो कोई इंसान कम सुनता है उसका बैलेंस कभी अच्छा नहीं होगा। वो ऑडिटरी फ्लूइड क्या होता है, उसके ऑडिटरी फ्लूइड अगर कोई कम ऑडिटरी फ्लूइड हमारा बैलेंस करने में मदद करता है, हमारी बॉडी को बैलेंस करने में मदद करता है। तो अगर कोई इंसान को कान से प्रॉब्लम है तो देखना आप कभी ऑब्जर्व करना, उसका बैलेंस अच्छा नहीं होगा। तो उसके बाद में है रॉन्ग स्टैंडिंग पोस्चर, अगर हम लोग खड़े होते हैं गलत तरीके से खड़े होते हैं उसके वजह से हो सकता है। तो ये कुछ फैक्टर्स कारण थे जिनके वजह से हो सकता है, हो जाता है। उसके प्रिकॉशन की बात करते हैं। प्रिकॉशन में क्या है, बैलेंस डाइट। देखिए बैलेंस डाइट तो हर जगह हर हर किसी को लेना है, नॉर्मल बीइंग को भी लेना है, तो बैलेंस डाइट हो जाएगी। Studying should be avoid in the sideward bending position. अगर आप साइडवर्ड बेंड होके पढ़ रहे हो तो आपको वैसे नहीं पढ़ना। अवॉइड करो walking for a long time while carrying weight on one hand. किसी एक है हाथ पे वेट लेके आप लॉन्ग मतलब बहुत दूर तक चल रहे हो, लॉन्ग वॉकिंग कर रहे हैं, तो वो नहीं करना है। इसकी रेमेडीज़ क्या क्या है, देखिए एक्सरसाइज हम इसमें क्या कर सकते हैं, जिस साइड में आपका कर्व हुआ है, अगर किसी इंडिविजुअल का जिस साइड में कर्व है, मतलब इसमें क्या है, कोई कर्व बना लेगा ना, एक सी का शेप बना लेगा, तो उसके अपोजिट वाला एक्सरसाइज आपको करना है। सिंपली जिस तरफ आदमी झुका हुआ है उसके अपोजिट साइड में उसको करना है, क्योंकि इस इस डिफॉर्मिटीज़ में आदमी को जिस साइड स्पाइन टेढ़ी हो जाती है उस साइड झुक जाता है, तो जिस साइड वो झुका हुआ है उस साइड से अपोजिट साइड में एक्सरसाइज करना है। और क्या हॉरिजॉन्टल बार पर लटक के पुलअप्स करना है बेस्ट एक्सरसाइज इसके लिए, और स्विमिंग करना है, ब्रेस्ट स्ट्रोक टेक्निक अपनाना है उसमें। ये ब्रेस्ट स्ट्रोक टेक्निक में सर बाहर रहता है, पूरी बॉडी अंदर रहती है, आदमी सांस ले लेके स्विमिंग कर सकता है कितनी भी देर तक मजे में। उसके बाद में इस, अभी और भी एक मैं बता रहा हूँ, ये वीडियो मैं छोटी बनाऊंगा तो केवल इसी हमने डिफॉर्मिटीज़ पे चर्चा करेंगे। अभी नेक्स्ट और डिफॉर्मिटीज़ है जिसके ऊपर मैं वीडियो बना के लेके आ रहा हूँ।